हेलो फ्रेंड्स तो केसे आप लोग आज की इस बीड़ा में हम जानेंगे कार्बूरेटर केसे काम करता है पहले हम जानेंगे कार्बूरेटर की फंक्सन की बारे में फोर स्ट्रोक पेट्रोल एंजिन में इंटेक स्ट्रोक की दोरान इंटेक मैनिफोल एर फ्रेंटर की पहले कार्बूरेटर को लगाया जाता है और कार्बूरेटर को एर फिल्टर से एर सप्लाई और फ्रेंटर से फ्रेंटर से फ्रेंटर दी जाती है जिसे कार्बूरेटर न यह होता है कार्बूरेटर की मेन बोड़ी जिसके अंदर कई तरह की होल्स होते हैं जहां से पेट्रल बेहता है उसके नीचे आता है फ्लोड बाल्प जो फ्लोड चामबर में पेट्रल की बहाओ को कंट्रल करता है अब हम जानते हैं फ्लोड चामबर की बारे में वैसे वैसे उपर जाता रहता है और पेटरोल का बहाव रुख जाता है जब पेटरोल का लेबल चांबर में कौम होने लगता है और फ्रोट पिन नीचे आती हुई चांबर में पेटरोल को फिर से बरने लगेगा आप जब भी भी बाइक को स्टार्ट करते है तब फ्रोटरोल भाब हलकी सी खुल जाता है और स्लाइड हलकी सी उपर चला जाता है फ्रोटरोल भाब कुलते ही हवा स्लाइड से होती हुई अंदर चले जाता है और आप आप कन्फूज हो रहे होंगे कि एर अपने आप अंदर केशे आई यह होता है प्रेशर डिफरेंज के कारण जब एंजिन में पिश्टन टीडिसी से बीडिसी में आता है तब पिश्टन एयर को नीचे खीच लेता है अब अकेला तो एयर इंजिन को चला है नहीं सकता अब वैक्यूम के कारण fuel jet में से fuel pressure down होगा और pressure difference के कारण fuel jet से fuel throttle body में spray होगा अब throttle body में fuel atomize होकर air के साथ mix होगा और air fuel mixture बनाएगा accelerator को अब जब release कर देंगे तब throttle valve close हो जाएगा मगर stopper होने के कारण थोड़ी air throttle valve में release होगी और idle line में से थोड़ा fuel engine में जाता रहेगा जिसके कारण इंजिन में आइडलिंग कर पाएगा और इसी आइडलिंग के दोरान फुएल के एमांट को काम ज़्यादा करने के लिए आइडलिंग स्कूर दिया जाता है जिससे आप टाइट एलूज करके इंजिन का आइडल सेट कर सकते हैं जब हम पूरा अक्सिलेर्ट करते हैं ताब बाटर फुएल भाल पूरा खुलता है और ज्यादा मात्रा में एर और फुएल का मिक्सर इंजिन में चला जाता है इसके कारण हमारा बाइक ज्यादा स्पीड में चलता है मोर फुएल यानि मोर स्पीड लेस फुएल यानि लेस स्पीड अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को ज़दा से ज़दा लाइक अंड शेयर करें और हाँ ज़ते ज़ते प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जहिन